बचों हम पढ़ रहे हैं कक्षा 8 का विज्ञान विशयेकाथ अध्याई 8 कोशिका सनुच्णा एवं प्रकार एव बचों इस पार्ट के पिछले भाग में हम पढ़ वाग के पारे में कि कोशिका किसे कहते हैं कोशिका की 및 खोज किस प्रकार से हुई और हम ने यह भी समझा क कि क्यों हम कोशिका को सजीव की शरीजी की मूलभूत सनशनात्म की कहते हैं बचों इस भाग में हम समझेंगे कोशिका की सनशना के बारे में तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले हम ले लेते हमारे दो प्रशने जो पिछले वीडियो में मैंने आपको हो अगसमें नाम दिया अगला प्रशन है बहु कोशिक के टैन से कहति हैं तो बचों हमने पढ़ा था कि वे जीव जिनका शेरीर एक से अधी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है उन्हें कहते हैं हम बहु कोशी की है जीव और उधारण अगर हम देखें तो पादाप और मनुष्य क्या है बहु कोशी की है जीव और ये जो कारे हैं बच्चों ये किसकी द्वरा संपादित किये जाते हैं तंत्रों के द्वरा किये जाते हैं जैसे कि हम बात करें मनुष्य में तो मनुष्य में इन सभी कारें को करने के लिए अलग-अलग तंत्र पाये जाते हैं जैसे कि पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उ करेंगा एक कारे को संपाधित करेंगी तो उतक कहलाएंगे बचों यह जो उतक हैं यह किस से बने हुए हैं कोशिकाओं के समु से बने हुए हैं यानिकि हम कह सकते हैं कि उतक में क्या है कोशिका हैं उपस्तित है यही बात हम पहले भी कर चुके हैं की कोशिका जो है वो सजीव की मूल अथी सकते हैं कोशिका है कोशिका जिली कोशिका द्रव्या और केंदरक तीन घटक जो हैं इसमें मूल itself उपस्तित रहते हैं बचों यह हमारे पास में जन्तु कोश्यका का चित्र इसको हम देखें तो इसका जो बाहर कावरण है जिल्ली के अंदर एक जैली समान पदार्थ भरा होता है वह कहलाता है बच्छो कोशी का द्रवय है और इस कोशी का के मध्य में एक सघन सा रषते उपस्तित होती है जो क्या कहलाएगई बच्छो केंड्रक कहलाती है तो मॉल रूब से कोशी का के तीन घटक हो गए siitä कौन कौन से हो गए सबसे बाहर जो है वो है बच्चों कोशी का जिली, इसके अंदर एक द्रव पधार्त भरा हुआ है वो क्या कहलाएगा कोशी का द्रव्य कहलाएगा और इसके मध्य में एक सगन सा रशना उपस्तित होती है जिसे कहते हैं बच्चों हम केंद्रक अब एक एक करके हम विस्तार से इनके बारे में चर्चा करते हैं तो सबसे पहले हम लेते हैं कोशी का जिली बच्चों कोशी का जिली जो है इसे प्लाजमा जिली भी कहते हैं और इस कोशी का का जो भी कोशी का द्रव्य है और केंद्रक है चित्र कोशिका कर रहा है चित्र में क्या कर रहा है तो आपस में अलग कर रही है बसक्र पाया सकते हैं किसी होती है और इन शिदों का क्या काम है इन शिद्रों से जो है विबिन पधारतों का अवागमन होता है यानि कि कोशिका के अंदर कुछ पधारत अंदर भी आ सकते हैं और कुछ बाहर भी जा सकते हैं चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं आगे लेते हम प्याश की जिल्ली की कोशीज का जिली के उपर जो है एक अव आवरण और पाया जाता है उसे कहते हैं निक कि इसके अंदर क्या हो गए सँरक्षा की आवशकता अधिक होती है आगे हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि पादपों को जो है वो कोशी का भिती की आवशकता क्यों होती है बचो हमने पड़ा कि जो पादप कोशी का है उनके अंदर एक अतिरिक्त सरशना भी उपस्तित होती है कौन सी होती है कोशी का भित्ती होती है बचों जो पौधे हैं वो जलवाई परिवर्तनों से जो है अधिक प्रभावित होते हैं हमें पता है कि जैसे मालीजे ताप में परिवर्तन हो रहा है या तीवर गती से वायू चल रही है या फिर वायू मंडली नमी है तो यह सब परि पड़ी वर्तनों से अधिक प्रभावित होते हैं इसलिए क्या है बचों कोशिका भृती पादप कोशिका में उपस्त्रे Hanukh जन्तु कोशिका में नहीं होती है चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं Next है कोशिका द्रव्य हम बात कर चुके हैं बच्चों कोशिका द्रव्य क्या होता है एक जैली समान पधार्त होता है जो किसके अंदर परिबद रहेगा जैली जैसा पधार्त है बच्चों और क्या होगा ये कोशिका जिली और केंद्रक की बीच में पाया जाएगा चित्र में देखे बच्चों ये है मनुष्य की गाल की कोशिका है इनमें क्या है बाहर की तरफ जो है ये कोशिका चिलि है और अंदर कर्या वंए और इसके चारों केंद्रक की चारों एंदर कोश होगी जया द्रवे के अंदर कोशीका व॥ तो बचों यह जो केंद्रख है Intel को शिखा का सबसे भैता फोर्टस इतक होता है यानि की सबसे अधिक इंप्पॉर्टेंट क्या चीज है इस को शिखा में यह केंद्रख है बचों अभी हमने केंद्रख है ओर केंद्रख जो के द्वारा जो है कोशी का द्रवे से अलग रहता है यानि कि इस केंद्रक के ऊपर भी जिल्ली पाई जाती है उसे कहते हैं बचो हम केंद्रक जिल्ली अत्वा केंद्रक का वरन केंद्रक का आवरन क्या कहलाता है केंद्रक जिल्ली कहलाता है बचो यह जो केंद्रक जिल्ली है ये भी सरंद्र होती है यानि कि इसमें भी क्या है छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं और ये क्या करेंगे कोशी का द्रव्य और केंद्रक के बीच में पधार्तों की आवा गमन को नियंत्रित करते हैं तो बच्चो हम कह सकते हैं कि कोशी का जिल्ली भी कैसी है सरनंद्र है और केंद्रक जिल्ली भी कैसी है सरनंद्र होती है चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चो ये जो केंद्रक है इसके अंदर छोटी सखन सनशना उपस्तित होती है उसे कहते हैं बच्चो हम केंद्री का या रेजीन हम कहते हैं इसी नूकली ओलट और इसके अलावा केंद्र केंदर कुछ धागे ओमा सरशनाई भी पाई जाती है उन्हें कहते हैं बच्चों यह जो गुंण सुत्र होते हैं यह जीन के धारक होते हैं और यह जीन क्या करते हैं आनुवानशिक सूशनाओं को एक गुण सुत्र होते हैं यह आनुवांशिक गुणों अथ्वा लक्षणों को कहां पहुंचाएंगे जनक से अगली पीड़ी में पहुंचाते हैं यानि कि निये स्थानांतरित करते हैं लक्षणों या गुणों को बच्चों ये जो गुण सुत्र होते हैं ये सामारे परिस्त बतकॉन करेगा यह जीन करेंगे जीन क्या करते हैं रहनी कि हमेरे माता पिता की लक्षण हमें प्राप्त हुए है यानि कि क्या हुआ हमारे माता-पिता से यह जो लक्षण है यह इन जीन के द्वारा हम तक पहुँच गए हैं यानि कि हमारे जनक से हम संतती के अंदर यह गुण पहुँच गए हैं भी कि सजीव कोशीगा कार जो समगर संगर्ठ के कहते हैं बचने कोशीगा द्रव्य को और केंद्रक द्रव्य को ये कोशीगा का जीवित पधार्त भी खेलाता है वच頭 अब हमने समझा द्रव्य के बारे में तो कुछ कोशिकाओं के अंदर केंद्रक जो है वो सू संगठित पाया जाता है उसके उपर एक जिली नुमा आवरण पाया जाता है जबकि बचों कुछ कोशिकाओं के अंदर केंद्रक जो है वो सू संगठित नहीं होता है और जिली भी उनमें अनुपस्तित होती है इसी के आधार पर कोशिकाओं को और जीओं को दो भागों में बाटा गया है कौन-कौन से भाग है बच्चों यह पो पो खोल हैं जीवानों कोशिका कि अगर बात करें तो इनके अंदर जो केंद्स यह और अनंपस्तित होती है तो बचौं ऐसी कोशिका को हम कहते हैं प्रोकेरियोट कोशिका किसी कहेंगे बच्चों ऐसी कोशिका हैं जिन में केंद्रक पधार्त केंद्रक जिली के बिना होता है यानि केंद्रक जिली अनुपस्तित होती है प्रोकेरियोट कोशिका कहलाती है और बच्चों ऐसे जो जीव होते हैं ये क्या कहलाएंग केंद्रक नहीं पाया जाता है जबकि बचों कुछ कोशिगांbolt कैसे है जिनमें Oops Just Kindract को संगर्ठित केंद्रक जली बहुती है तो क्या ऊएंगे बचों इन्हें हम कहते हैं कि अई से क्यों कौशिगा केहलाती है अर वाद मेंने पढ़ा जंतु कोशिगां Partners केंद्रक तो धारन क्या हो जाएंगे जन्तु और पादप कोशिका चलिए बचों आगे हम समझते हैं जन्तु और पादप कोशिका में अंतर को तो बचों यह चित्र है हमारे पास में पादप कोशिका का और यह है जन्तु कोशिका का बचों कुशंतर आपको चित्र में देखने से सबसे पहले हम बात करें केंद्रक की तो जो पादब कोशिका है इसके अंदर केंद्रक कहां है परिधी की और है जबकि जन्तु कोशिका में केंद्रक कहां पर है मध्य में है इसी तरह अगर हम देखें रिक्तिका जो यहां पर कोशिका द्रव्य जो है उसके मध्य में एक रिक पादब कोशिका है उसमें रिक्तिकाई आकार में बड़ी होती है जबकि चन्तु कोशिका में रिक्तिकाई जो है आकार में बहुत छोटी होती है इसके अलावा बचों हम देखें कि जो पादब कोशिका है उसके अंदर लवक पाये जाते हैं विभिन विभिन प्रकार के लव यह जो है Plastid के अंदर उपस्तित बंधर्था होता है और इन्हें विश्ष्ट के प्रतान करता है यह सबाना कर तो क्या कहेंगे इस नहीं आते है जिसकी क्लोर प्रतव करते है होता है और ह्रिटलवक क्लोर क्लो फिल जो है उस थी कोशिका की तुलना को समझते हैं तो बच्चों यहां पर हमें पादप और जन्तु कोशिका की तुलना समझनी है यहां पर बच्चों हमने क्या लिये हैं कोशिका की विभिना भाग लिये हैं अब हम पादप कोशिका और जन्तु कोशिका में तुलना में देखेंगे कि पादब कोशिका में भी उपस्तित है और जन्तु कोशिका में भी उपस्तित है नेक्स्ट है बच्छों कोशिका भिति तो बच्छों हमने पढ़ा था कि जो कोशिका भिति है यह केवल पादब कोशिका में ही उपस्तित होती है तो यहाँ पर क्या जाएगा उपस्तित और जन जनतु कोशीगा के अंदर कहा था बचों यह मध्ये में उपस्तित होता है नेस्ट है केंद्रक जिल्ली हमे पढ़ाा था कि जो पादब कोशिगा और झेनतु कोशिगा दोनों के कैसे है यह की रियोटी कोशिगा हैं कि पश्ये अब कोशिगा दर्वे 17 सित होता है लेकिन बचों जो पादप कोशिगा है उसमें जो कोशिगा द्रवे हैं वह कहां पंड़ता कि रापता नहीं होती है क्योंकि जनतो क्या करेंगे पेड़ पहों से अपना प्राप्त करते हैं उससे दिवर बहुत बड़ी आ ग्या वहां पर बहुत बढ़ी आ गया इसके अलावा हम ने बात की थी जनतु कोशिका की तो जनतु कोशिका में रिखती है कैसे थी बचों छोटी थी और संख्या में अधिक थी तो ये हो गए बचों पादप कोशिका और जनतु कोशिका में अंतर और इसी के साथ में बचों हमारा ये भाग भी यहाँ पर कंप्लीट हो गया है मिलेंग हम अगले वीडियो में इस पार्ट के अभ्यास प्रश्णों के साथ तब तक आप पढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए धन्यवार